हाय फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे किचन और ब्लॉग में फ्रेंड। तो कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने परिवार के साथ अच्छे होंगे, खुश रहिए फ्रेंड। तो आज मैं लेके आई हूँ सकट, और जिसे सकट चौथ कहते हैं और हम लोग के यहाँ तिलवा कहते हैं। तो सारी चीज़ें मतलब ऐसे ही होती हैं। तो लड्डू वगैरह, पेड़ा वगैरह, जो भी जैसे लाई का सब बनता है, तिल का बनता है, आटे का बनता है, बहुत सारे लड्डू बनते हैं गाँव में, घर में। हम लोग के यहाँ भी दादी वादी, मम्मी उम्मी थी तो ऐसे ही बनाया करती थी फ्रेंड। तो बहुत ही अच्छी आज कहानी लेके आई हूँ जो मेरी मम्मी और मेरी दादी कहानी कहा करती थी हम लोग को बैठा के पास में, जब तिलवा आता था, सकट चौथ आती थी तो हम लोग भी साथ में बैठ के अपने मम्मी के ऐसे ही पूजा पाठ उनकी देखते थे और कथा वगैरह सुनते थे जो कहती थी। तो वही कथा चलिए मैं आज आप सबको सुनाती हूँ फ्रेंड। आशा करती हूँ कि बहुत पसंद आएगी और पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर करना दोस्तों में फ्रेंड, और नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। नमस्कार फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आशा करते अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ फ्रेंड। तो आज मैं आप सबको सकट की, जिसे तिलवा कहते हैं गांव में, तो वो सकट की कहानी मैं सुनाने चल रही हूँ। बहुत ही अच्छी है और आप सबको बहुत पसंद आएगी, आशा है कि। और सकट तिलवा कहते हैं हम लोग के यहाँ, सकट भी कहते हैं। तो सकट आने वाला है, दस तारीख को सकट है, तिलवा जिसे सकट चौथ कहते हैं। तो उसकी कहानी हम आज आपको सुनाने चल रहे हैं जो है, तो आप लोग बढ़िया से अच्छे से सुनिएगा। तो फ्रेंड, एक देवरानी जेठानी थी, देवरानी जेठानी की कहानी है ये। देवरानी जेठानी थी एक फ्रेंड, तो वो लोग जो है ना बहुत गरीब थी देवरानी, और जेठानी बहुत अमीर थी। तो देवरानी बहुत ही गरीब थी, इतनी गरीब थी कि क्या बताएं, वो एक टाइम का खाना भी अच्छे से नहीं खा पाती थी। तो उसकी जेठानी बहुत अमीर थी, तो अपने जेठानी के यहाँ वो आ, काम करने जाती थी, कूटना पीसना करने, यानी कि जैसे कुछ अनाज वगैरह झाड़ने झाड़ने और साफ़ करने, कूटने पीसने वही जाती थी। तो वहाँ से जो अच्छा अच्छा मतलब फटक के और बीन उनके रख देती थी उनके यहाँ, और जो ख़राब निकलता था छोटा छोटा किनकी टाइप का निकलता था फ्रेंड, तो वो किनकी टाइप का अपने घर ले आती थी।
और लाने के बाद में उसको अपने घर में फिर से साफ़ करती थी फ्रेंड तो जो उस अच्छा निकलता था, उससे अच्छा निकलता था किनकी किनकी उठा के धर लेती, जो फाटा निकलता था, यानी कि बहुत छोटा छोटा निकलता था, उसको वो खाती थी, अपने बच्चों को खिलाती थी मतलब उसी में अपना परिवार वो पालन करती थी। तो करते करते, ऐसे करते करते एक दिन फ्रेंड तिलवा आया, सकट तो सकट चौथ आई फ्रेंड तो ये हुआ कि सकट चौथ है तो क्या बनाएँ तो वही बनाते हैं जो भगवान ने मुझे दिया है। तो उन्होंने अपना उसी के लड्डू वगैरह जो भी बनते हैं अपना बना के और पूजा करने लगी। जब पूजा कर, करने बैठी तो सकट भगवान को याद की और जो जो सामान चढ़ता है वो किसी तरीके से व्यवस्था करके अपनी वो पूजा कर रही थी। और सकट भगवान की कहानी सुना रही थी। जब पूजा पाठ करके वो अपना परिवार के साथ अपने मतलब पानी चाय करके उसके बाद में सोने के लिए गई। तो रात में क्या देखती है कि सकट भगवान आए और कहते हैं कि दरवाज़ा खोलो दरवाज़ा खोलो। तो जाके वो देवरानी उनकी जो है जाके दरवाज़ा खोलती थी। और दरवाज़ा खोलने के बाद देखी कि जो है एक ठो एक बाबा आए हैं, सकट बाबा आए हैं। तो बोली कि बेटा मैं सकट बाबा हूँ, जिसका तुम आज व्रत रखी हो तुम लोग। तो कहीं बाबा आओ तो कहीं हमको बहुत भूख लगी है, आज तुम क्या बनाई हो? तो वो कहने लगी कि जो है, बाबा जो मुझे मिला है, जो है आपने दिया है, मैं वो सब बनाई हूँ। तो कही दो हमको, हमें खाना है, बहुत भूख लगी है फ्रेंड। तो जो भी कुछ बनाया था, कहा प्रभु जो भी तुमने दिया है सब रखा है और जो भी खाओ आप, आपका स्वागत है मेरे यहाँ। तो सकट भगवान जो भी वहाँ था सारा मतलब उनका सब थोड़ा थोड़ा चेक करके देखिए, खाए। और उसके बाद में कहे कि अब जो है मैं खा चुका हूँ, मेरा पेट भर गया है और मुझे अब लेटिंग लगी है। तो बोली कि महाराज कर लीजिए, कहें कहाँ करें? तो कहे कि जहाँ भी कर लीजिए, सब आप ही का तो घर है, जहाँ पाओ वहाँ कर लो। तो फ्रेंड उन्होंने सब जगह कर लिया तो कहा कि बेटा आप कहाँ करें? तो कहें प्रभु तुम्हारा ही है सब, गुड़वारिन करो मुड़वारिन करो, जहाँ भी पाओ वहाँ कर लो। तो अच्छा ठीक है, उन्होंने कर लिया। तो कहा कि मतलब अब हम जा रहे हैं अपने घर। तो कही प्रभु जाओ फिर। तो जो वो चले गए तो सुबह उठते ही वो देखी तो उनके यहाँ एकदम सब पीला पीला सोना सोना चांदी हीरा मोती सारा घर उनका भर गया था।
तो वो बहुत खुश हुई भाई, इतना खुश हुई, इतना खुश हुई कि उनको भाई सकट भगवान सब कुछ दे दिए, इतना दे दिए कि वो उनको रखने के लिए जगह नहीं था, पूरा घर उनका खूब अच्छे से बन गया। इतना अच्छा बन गया घर उनका कि आस पड़ोस में कोई उनका ऐसा घर नहीं था जिस उनके बराबर, जितना अच्छा उनका घर बन गया, सकट भगवान उनको इतना दे दिए कि रखते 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 सुबह हो गई, फिर भी उनका साम मतलब सोना चांदी मतलब संभाला नहीं गया उनसे। तो उनकी जेठानी बोली कि वो क्या अपने बच्चों से कही कि क्या हो गया, तुम्हारी जो है चाची काम करने नहीं आ रही, जाके देखो क्या हो गया, भाई कहीं तबीयत तबीयत तो नहीं ख़राब हो गई। तो बच्चे उनके आए देखे तो कहे कि चलो मम्मी बुलाई हैं, तो कही कि हम बाद में आएंगे, अभी हमारे यहाँ बहुत काम है, हम बहुत काम कर रहे हैं, जाके मम्मी से बता दो अपने। तो भाई बच्चे गए बताने लगे, तो भाई जेठानी खूब गुस्साने लगी, बहुत ज़्यादा गर्म हो गई गुस्सा में कि उनके आज इतना भाव बढ़ गया है, ऐसन है वैसे है, और हमारे यहाँ से कूट पीस के ले जाती थी तो अपना पेट पालती थी, खाती पीती थी, लेकिन आज ऐसा दिन ऐसा बोल रही है वो कि हम मेरे ही खाने पे जीती थी, आज वो ऐसे क्यों बोली, जाके देख रहे हैं, अभी बता रहे हैं उनको। गई देखी तो उनको उनका घर ही नहीं मिल रहा था, क्योंकि सकट भगवान उनका घर एकदम पहचान ना आए किसी को, इसीलिए उनका घर इतना अच्छा बना दिए थे। तो पूछने लगी वहाँ जाके कि उनका घर कौन सा है, तो कही यही तो है, कहीं का बात कर रही हो, वो तो हमारे यहाँ कूट पीस के खाती थी, पेट पालन करती थी, और इतना बढ़िया घर उनके नसीब में कहाँ है। तो कहीं नहीं यही है। तो जाके देखने लगी तो कहीं अरे बच्ची का भई गे भाई, तू कहाँ कहाँ से पाए गए इतना, तू रातों रात अमीर हो गए, धन दौलत तोहरे इतना हो गए, और हम तो पहचाने ना पाए, सबसे पूछा था ही घर द्वार, तो अब हम विश्वास ना होता है। तो कहीं कुछ नहीं किए दीदी, हम क्या करेंगे, जो कुछ किए हैं सब सकट भगवान हमारे किए हैं। कहे अच्छा तो तू का का करू है जो तो का इतना सकट भगवान दे दीन है और हम का नहीं दीन है, तो तू बताओ हमका, हम हूँ ऐसे करबे जैसे तुम करे हो। तो कहे दीदी हम कुछ नहीं किए हैं, जो तुम तुम्हारे यहाँ कूट पीस के लावत लाते थे वही जो है जो है चाल वाल के अपना फाटा फाटा खा लेते थे, कनकी कनकी बचा के रखते थे, तो वही उसी का लड्डू लड्डू धूंधा पेड़ा बनाए थे, तो वही आए सकट भगवान अपना खाए। और फिर बोले हमसे कि जो है हमको लेटिंग लगी है, कहाँ जाएं, तो हम बता दिए प्रभु जहाँ मन कहे वहाँ करो, सब तुम्हारा ही घर है। तो उनका मन जहाँ मन आया वहाँ किए हुए। अब उनकी लीला है, महिमा है, वही जाने। ऐसे ऐसे हम किए हैं। कहन अच्छा चलो अब की बार अब की ऐसे हम हो करबे जैसे तुम करे हो, तो सकट भगवान हम हो दे दे हैं कुछ। कहें ठीक है दीदी, हमरे कुछ नहीं रहा।
तो हम तुम्हरे यहाँ लाए लाए के नहीं खनकी फाठा से करें पूजा। ठीक है, तुम करो अब की भाई। तो कहें ठीक है, धीरे करते करते सकट भगवान आए। उनका एक साल बाद उनका भी दिन आया तो वो भी अपना कनकी कनकी बचा के रखें अच्छा अच्छा खा लें, कनकी कनकी बचा के रखें। तो सकट आया तो सकट तिलवा आया तो वो भी अपना ऐसे की लड्डू उड्डू बना के रखी कनकी फाठा का। तो सकट भगवान आए, कहें खोलो केवड़िया। कहें अच्छा प्रभु आ गए, खोली केवड़िया उड़िया। कहीं का बनाई हो? कहीं प्रभु जो कुछ दिए हो सब बना के रखे हैं, लड्डू पेड़ा धूंधा वगैरह। तो कही चलो दो खाएं। कहीं प्रभु खा लो, जो है सब तुम्हारे शरण में हाजिर है। अच्छा भाई, तो अपना खाने के लिए खाए पिए। अब उनसे भी कहे कि हमको लेटिंग लगी है भाई। तो कहे कि प्रभु तुम्हारा ही सब घर है, जहाँ मर्जी आए वहीं करो भाई। तो कहे अच्छा। तो कहे कि अब हम कहाँ करें? कहें गुड़वारिन करो, मुड़वारिन करो, जहाँ मन कहे वहाँ करो। कहे अच्छा पर अच्छा तो भाई कर लिए। तो कहे कि अब हम जा रहे हैं अपने घर। कहे प्रभु ठीक है जाओ, फिर अगली साल आना। कहे ठीक है। अब यही कह के जो है वो अपना सो गई। अब सवेरे उठत हैं तो देखत हैं पूरा घर गंधात है, बदबू आवत है, जिधर देखा तो उधर गंदगी गंदगी फैली है। अब बेचारी बहुत परेशान, कहूँ पैर रखे जगह नहीं, इतनी परेशान हुई गई। तब वो दौड़ के गई अपने देवरानी के यहाँ, गुस्साए लगी, बोली कि तुम हमका का बता दिए हो, उल्टा सीधा बता दिए हो तुम जो है, और हमार हमरे यहाँ सोना नहीं भवा, अब तुमरे यहाँ हीरा मोती सोने सोना हुई गवा, तो तुम हमका बढ़िया बात नहीं बताई हो और कि तुमको सकट भगवान कैसे दिए हैं, हमको तुम झूठ बोली हो, इसलिए सकट भगवान हमको नहीं दिए हैं। कहीं नहीं दीदी ऐसी बात नहीं है, हम तुमका सब सही सही बताए हैं। और बात ये है कि भगवान हमका ई मारे दिहन कि हमरे नहीं रहा, तो हम कनकी खाए के फा, फाठा खाए के कनकी बटोरे तो उनके भोग लगाए। और तुम जो है कनकी बचाए के अच्छा अच्छा खाई हो और कनकी का भोग लगाई हो, बनाई हो लड्डू पेड़ा, इसलिए तुम्हारे सब कुछ होते हुए तुम ही मेर की हो और हमरे कुछ नहीं रहा है। ई मारे हम भगवान के लिए कनकी कनकी बचाए फाठा खाए तो भगवान आज सकट भगवान हमका दिहीन है, तो हम बहुत खुश हन। तो हाँ, यह सकट भगवान जैसे उनको दी हो दिए हो वैसे सबको देना। बोलो सकट भगवान की जय।